लोगडाउन को लेकर राहूल गांधी का भी ट्विट सामने आया है। किसानों, मजदूरों सभी को एक पैमाने से नहीं देखा जा सकता। राहूल गांधी ने ट्विट किया है। पुर्ण लोगडाउन कई वर्गों के लिए बीपताब बन गया है। राहूल गांधी ने ये भी कहा देश को समार्ट समधान की जरूरत है। बड़िस्तर पर टेस्ट हो राहूल गांधी ने ट्विट के जर्यें के बाते कही है। वारस के होट स्पोर्ट की पहचान और खिराव करें बाकी जगों पर सावधानी से दीरे दीरे कामकार शुरू होना चाहिए। तो ट्विट के जरीए राहूल गांधी ने कड़ा संदेश, कड़ा मेसेज दिया है। लॉकडाउन को लेकर राहूल गांधी ने ट्विट किया, उन्होंने लिखा कि किसानों श्रमिकों, मजदूरों, वैपारियों को एक पैमाने से नहीं देखा जा सकता, पुर्ण लॉकडाउन कई वर्गों के लिए बीटता बन सकता है। बेश को स्मार्ट समधान की जरुवत है, बड़े स्तर पर टेस्ट, वारस, हर्ट स्पोट की पहचान और घिराओ की जाए। बाकी जगों पर सावधानी से भीरे-भीरे काम काज शुरू होने चाहिए। तो काम का शुरू होने को लेकर भी राहूल गांधी ने ट्विट किया। लॉकडाउन के बीच राहूल गांधी का ट्विट जो है, वो सामने आया है। तो राहूल गांधी ने अपने ट्विट में क्या कुछ कहा वो आपको दिखा रहे हैं। रहूल गांदी ने अपने ट्विट के जरी लिखा किसानों, श्रमिकों, दिहारी, मज़़ूरों, वैपारियों सभी को एक पैमाले से नहीं देखा जा सकता, फुर्ण लॉकडाउन कई वर्गों के लिए बीपता बन गया है, देश को स्मार्ट समधान की जरुवत है, बड़